हेलो बच्चा लोग तो तुम वही हो ना जिसने अभी अभी फर्स्ट एर किया है और वह 12 में जाने वाला है और ज्यादा अच्छी पढ़ाई तो नहीं की थी तो आप सोच रहे हैं कि भाई 12 में कुछ अच्छा कर लिया जाए तो भाई तुम लोग के लिए यह लगा रखा ह आज मैं आपको बताऊंगा भाई कि क्लास्ट का सेलबस क्या है क्योंकि इस बार चेंज़ आएं आप सभी को पता है न्यू एजुकेशन पालसी के तहर्त कुछ जोड़ी गए कुछ यह हटा होगा वैसे इंग्लिस में भी कुछ चीज़ें है जो एड की गई है और जो हटा सबस्क्राइब बाटिस होगा यह होगा 22 माथ साप क्या होंगे पूराइबर के सेक्शन यहrep San सुन कर रहे होंगे चारीस मार्स ही हां से कोड़ों होगे यहां कोई डाउट नहीं है तीन सेटिंट है स्थिए एच्शन जैसन जा शूंत हो Summar fishing पर जाते हैं और देखते हैं कहां से क्या आने वाला है तो सेक्षिन एक अगर हम बात करें तो यह डील कर रहा है 22 मार्ग से और रीडिंग स्किल्स से रिलेटेड यह सेक्षिन देखते हैं करना क्या वाई तो रीडिंग कॉम्प्रेहेंशन थू अंसीन पैसेज किसके थरिये यहां पर आप का 22 23 का था अब जो 23 24 का जो सिलबस आया है जो अकेडमिक सिलबस आया उसमें डिफरेंस किया बच्छे डिफरेंस यहीं पर आता है कि पहले आप रट्टा मार करके ज्यादा नमबर ला सकते थे पहले आपको जो अब्जेक्टिव टाइप कोशन थे वह बीस परसेंट थे आ अब बढ़ा दिये गए उसी तरीके बिटा यहां पर भी अब जो पैसे जाएगा ना वहां पर आपको कोशन सीधे सीधे नहीं मिल जाएगा कि पैसेज में फटाक से निकाल दिया आपको थोड़ा सा क्रेटिव थिंकिंग लानी पड़ेगी थोड़ा अनलेटिकल बनना अब तरीके पैसे जोंगे तीन तरीके के पैसे जोंगे कौन-कौन से फैक्ट्वल डिस्क्रिप्टिव और लिट्रेरी आइधिंग आप को इतना पता था आगे बढ़तने बचा वन अंसीन केस बेस्ट एक्ट्वल पैसेज विद वर्बल विद वर्बल और विज्वल इन्पोट्स लाइक स्टेटिकल डाटा चार्ट्स टू एक्सेस कॉम्प्रेहेंशन इंटर्परेशन अनालिस इंट्फरेंस एंड इवैल्यूएशन देख रहो भारी भारी सब दुमारे कुल अब मीदेटेवेह ज्रेटीक खीत्यूकिनेशन सैंननग नेक्स पर चैसमे पर भी निबस देलिंग वर्ट क्रियेटिव राकिए इसकिल्सिसवते रितिक रॉइटिकी क्या आता है अरे नोटिस राइटिंग लेटर राइटिंग रिप्लाई राइटिंग याही सारा राइटिंग तो महरती कि नौटफी प्यार महव्बस्ते बता रखें नोगते राइटिंग सब से यह जाएंगे जिसमें फॉर्मिट का एक माख होगा तो अगर बहुत ही बोंदू बच्छा बिल्कुली बोंदू जिसको पढ़ाई लिखा आती नहीं फॉर्मेट तो सीख सकते हो ना अब तुमको अगर सीधी लाइन खीचनी आती है और वो कहरा सीधी लाइन खीचने का तु तो एक मार्क महाँ सभी मिल जाएगा यानि कि दो मार्क तो हर हाल में मिलेंगे चाहिए कितना ही गोबर बचा क्यों नहीं होते उनको पढ़ाने वाले गोबर होते तभी वह बन जाते हैं चलो आगे बचा फॉर्मल इनफॉर्मल और इन्वीटेशन या फिर रिप्लाई इसका भी सेम जो बिटा मार्क पैटरने से में फॉर्मिट आपका एक मार्क देगा आपको कंटेंट दो मार्क देगा एक्क्यूरेशी ऑफ स्पैलिंग अन्ग्रामर अगें टू मार्क इसके बाद यह तो 50-50 वर्ट में लिखने अब 120-150 वर्ट तो लेवल उपर करेंगे ब जॉब के लिए अप्लिकेशन विद डाटा और रेज्यू में अब इसे अप्लिकेशन तो आपने बच्पन से लिखाए पेट खराब हो गया घर जाना है ना चुटी गल्ले तुमने खुमने के लिए लेकिन अब तुमको क्या करना जौब रिज्यू में के लिए क्लिए क्य एडिटर को लेटर लिखना रहेगा किसलिए गिविंग सजेशन और उपीनियन और इशूज आफ पॉब्लिक इंड्रेस्ट तो लोग सोस्ते क्यों करवाते हैं इसके पीछे का मोटिव है क्यूंकि जब तुम्हें समस्दार नागरिक बनोगे ना एक सोशल एनिमल बनोग ना तो तुम्हें समस्दार दिखेंगे अपने प्रोस में तो मैं दिखेंगा यार की जोपने प्रोस की ना लियो चोक पड़ी और कुछ नहीं हो रहा है ना नगर नियों को तुमने कहें लिया तो तुम उसको पेपर में कैसे लाओ गया च्छापा तब वो काम करवाएंग इसका एक hidden motive एक पूरी science है that's why you are learning है ना क्योंकि हमको पता तो होता है पड़के आ रहे हैं क्यों पढ़ रहा है वो जान जाओ तो मन लगेगा तो वही अपन तुमको बताएंगे अभी classes वोने तो फिर वन आउड़ा दो गिवन कोईस्टिन टू भी आंसरे इसमें दो मिलें है बच्चे और एक cancer देना होगा इसमें पांच नमबर है जो आप आओगे format का कितना माक मिलेगा बच्चे format का आपको मिलेगा एक नमबर साथी साथ और इसन ऑफ आईडिया जिहां पर आपको क्रियेटिविटी का नमबर मिल रहा ठीक ना तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको रटेंद विद्या तो नहीं हो पाती लेकिन क्रियेटिव च्छे खासे होते हैं घर पे नहीं हम लोग वोग पूरे कचड़ से गुल दस्ता समय के साथ है ना प्रैक्टिस के साथ आए लेकिन यह चीजे एक बर बता दिया है अनिक अगर आपको कल एक्जाम और टेल तका और मैं आपको आज पढ़ादू ताप ती नमबर तो लिया है हाल में दो नमबर की गराइंटी ने लिए सकते क्योंकि और साल दर साल आप सी हो अंसर इन 120-150 वर्ट अगें फिर से इसके मार्स देख लो यह दोनों लैटर और तुमारा आर्टिकल और रिपोर्ट राइटिंग यह दोनों 120-150 वर्ट की होंगे बच्चे ठीक ना और इससे पहले जो हमने देखा इससे पहले मिने क्या देखा था हमको भी नहीं पता क्या कर देखा था नोटेस ऑ 거지 और इन फॉर्मल इन्विटेशन यह तुमारे चार चार मार्स के हैं और हम बात करते हैं अगर नूम किसे अब बात कर देब लेटर और आर्ट इसे मिलने वाल में अगे सबसे यह चल six नमबर पार्ट दो से मिले तुम को अठार नमबर पार्ट नीस से मिलेंगे तुम को 40 से मर हो गए कितने असी नमबर बाकि स्कूल वालों से बढ़िया वार मना कर रखो को तो भीस नमबर वहां से मिल जाएंगे सौ में सो कर जोगार बैट जाएगा ठीक है देख लेते हैं सेक स्कूल क्लां को पिलेमिंगो आपको लां को अच्छे में मिलने वाली comparing an को शार्ट में मिलेगी आपका फ्लैमिंगो से च्छे कोशन्स पूचे जाएंगे एक एक मार के होंगे चैना सगें करोगे कौन से होंगे बीटा कॉम्प्रेहेंशन पर बेस्ट होंगे इंटर्पटेशन और एनालिटिक्स है ना एनालिस पर बेस्ट होंगे दूसरा देखो गे प्रोसेस प्रोज एक स्ट्रेट अफ वेर विस्टास का सेम बेटा वह यह वह लिख रखा है इंटर्पटेशन अनालिसस इवैल्यूएशन जवाप पढ़ रहे होगे इस बार आपको रटन ते विद्या से काम नहीं मिले का बहुत सारे बच्चे होते रट लेते नहीं जिनके वेटा तुमारे दिमाग के घोड़े दोड़ाने पढ़ेंगे तुमको रेटर के नहीं आएंगे नमबर क्योंकि कोश्चन का जो फॉर्मेशन होगा इस तरीके से होगा कि तुमको सीदे सीदे किताब से नहीं मिलेगा तो मगर एक क्रियेटिव तिंगिंग के बाद आंसर पर आप आओ तो ठीक है अधर्वाइस और वेंग टू डूम दिन इस examinations अगला बचा सॉर्ट आंसर टाइप कुश्चन यह कितने होने वाले बच्छे यह पांच कुश्चन होंगे दो दूमाक से किस किताब से होंगे बच्चा यह होंगे तुमारे फ्रॉम प्रोज अगला एक लगाई शॉर्ट आंसर टाइप कुश्चन फ्रॉम प्रोज इसस विस्टाब से कितने मिलें विच्चे दो कुश्चन मिलें गे और दो डौर के होंगे आनिकी चार मांक ते कमरे तो मेरे उसके बाद मां लॉंग वेश्चे बेस्ट एक लॉंग कैसे पूंग वे तुम्हारा विस्टास से दोनों पांच नमबर के होंगे एक तुम्हारा पका फैक्शुल बेस्ट रोगा और एक में तुम्हें अपने दिमाग के गोड़े दोड़ाने पढ़ेंगे यानि की यहां पर भी तुम को एक कुश्य मिलेगा पांच मार का आगे बात कर लेते हैं कौन सी वह बुक है जो तुम को पढ़कर के जानी है न यह तो पता होना चाहिए न लाल तो प्रिस्क्राइब कौन से बच्छे प्रोस कि अगर मैं बात करूं तो फ्लैमिंगो तुम्हें याद अच्छे प्रोस में बात करूं तो यह प्रेसे दे लास्ट लेसन लॉस्ट श्रींग बीप वाटर रैट रैप इंडिगो आगे क्या वाई पोई पोईट्स एंट पैंकेक्स दा इंटर्वीव ब्लेस इसकी बात करें पोईट्री में इसमें भी पांच लेसेंस हैं माई मॉ सब्सक्राइब करेंगे चर्चा जल्दी ही यह था आपका सिल्बस एंड लास्ट आप सभी को दिल की अनंत गहराई हो से बहुत बहुत धन्यवाद देखो इस धरकराया मेरा दिल धन्यवाद करते हो ठीक ना मिलते एंगले सेशन में तब तक कि लिए जैंद इसी तरीके प बस्तमस्तिस का वास होता है जैंद